क्या आपको पता है इस बार का इलेक्शन दुनिया का सबसे ज्यादा महंगा इलेक्शन है? क्या आपको पता है vote करने वाली ईवीएम मशीन चलती कैसे? एक साथ अगर आप दो बटन दबा दो तो क्या होगा? अगर इलेक्शन खत्म हो जाए उसके बाद बटन पे डालने पे उस पे वोट चलता है कि नहीं चलता है? जो बंदे वहां पे बैठे हैं वही 4-5 बार एक्स्ट्रा बटन दबा दे तो क्या हो जाएगा? अगर वोटिंग के टाइम लाइट चली जाए तो क्या होगा? ये मशीनें कितने की आती हैं और कितना खर्चा होता है भाई एक इलेक्शन कंडक्ट करने के लिए? और अगर आप छोटी उंगली वाली इंक साफ कर दो और वापस चले जाओ वोट डालने में, फिर क्या होगा? आज जितनी टेक्नोलॉजी है भाई आपको सब कुछ दिखाने वाला है, कम ज्यादा मजा आएगा। Let's go. इस बार सोशल मीडिया को बहुत ज्यादा यूज करा गया है भाई elections के लिए। हर नेता, चाहे वो modi जी हो, चाहे वो राहुल गांधी जी हो, एंड और भी बहुत सारे जितने ऑल india वाइड नेता हैं, सब ने भाई सोशल मीडिया पे भर भर के कंटेंट बनाया है। काफी सारे एड्स चले हैं, काफी सारे पॉडकास्ट हुए हैं, कोलैबोरेशंस हुए हैं, अवार्ड भी दिए गए, बहुत सारी चीजें हैं जो भाई elections में करी गई हैं। सबने ईवीएम मशीन वाले बटन तो देखे हैं, बट india में उससे पहले बैलेट पेपर के ऊपर भाई वोटिंग होती थी। इसमें आपको एक स्लिप में अपना स्टैंप मार के वोट करना होता था, बट इसमें इशू ये आता था कि प्रोसेस ना इतना ज्यादा एक्यूरेट नहीं होता था, क्योंकि एक स्क्वायर होता था उसके अंदर आपको स्टैंप मारना होता था। अगर ये 1% भी मिसमैच हो गया भाई, इसके एजेस से टकरा गया, तो वो वोट इनवैलिड हो जाता था। ऐसे ही बहुत सारे वोट्स इनवैलिड हो जाते थे। और प्लस इसमें पेपर्स का भी बहुत ज्यादा यूज होता था और ये इतना ज्यादा सेफ भी नहीं था क्योंकि बूथ कैप्चर हो जाते थे, बैलेट वाले बॉक्स के अंदर इंक डाल दिया जाता था ताकि इलेक्शन कैंसिल हो जाए। एंड इसके बाद भाई 48 से 72 आवर्स तक काउंटिंग चलती रहती थी लगातार। और जब काउंटिंग चलती थी तब कोई बंदा बाहर नहीं जा सकता था, कोई भी बाहर से अंदर नहीं आ सकता था। 48 से 72 आवर्स तक सब कुछ बंद हो जाता था। और ईवीएम भी 1990s में आके भाई हमने यूज करना स्टार्ट करा। और ईवीएम जब india में पहली बार यूज हुए थे वो केरला में यूज हुए थे। मैं इसकी स्टोरी बताता हूँ। 1982 में केरला में पहली बार इलेक्शन हुए थे। वहां पे एक कैंडिडेट बस 1 2 3 वोट से हार गया था। एंड उसको लगा भाई ये तो चीटिंग हुई है मेरे साथ, उसने केस कर दिया। एंड उसने बोला कि भाई ये ईवीएम मशीन के अंदर गड़बड़ है, ये सब बेकार है। तो एक्चुअल कोर्ट ने फिर से इलेक्शन करवाया एंड वो 2000 वोट से जीत गया सेम कैंडिडेट। उसके बाद सबको लगा कि भाई ईवीएम मशीन में कुछ घोपला है, तो तब से 1988 तक ईवीएम मशीन पे बैन लगा रहा। लेकिन आप बोलोगे ईवीएम होती क्या है? ये बेसिकली एक इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन कहलाई जाती है। बाहर से दिखने में बहुत ही ज्यादा सिंपल सी लगती है, बस कुछ बटन होते हैं जो आपको दबाने होते हैं, कुछ लाइटें जलती है कि हाँ भाई ये हो गया, यहाँ पे नहीं हुआ, एंड बहुत ही सिंपल इसको बनाया जाता है। बट अंदर से इसके अंदर बहुत सारी टेक्नोलॉजीज है। ये जो ईवीएम मशीन है, आप बोल रहे हो यार ये हर इलेक्शन में रिसाइकल होती है, सेम ही यूज होती है, अलग अलग आ जाती है। एक ईवीएम मशीन बस 2 से 3 बार यूज करी जाती है, उसके बाद इसको हटा दिया जाता है। इसमें वैसे 3 पार्ट्स होते हैं, एक ईवीएम मशीन होती है, एक वीवीपैट होता है और एक कंट्रोल यूनिट होता है। ईवीएम मशीन आती है 7,900 रुपए की, 9,800 रुपए का कंट्रोल यूनिट आता है एंड 16,000 रुपए का वीवीपैट। बैलेट यूनिट के अंदर हम बटन दबा के वोट अपना डाल देते हैं। इसमें आप जब अपना वोट डालने जाते हैं तो देखते हैं कि भाई सारे कैंडिडेट्स के यहाँ पे नाम है मशीन ना एक बॉक्स के पीछे से छुपा के रखते हैं ताकि वो देख ना पाए भाई कहाँ वोट जा रहे हैं ज्यादा। और ये मशीन किसी भी इलेक्ट्रिसिटी से कनेक्ट नहीं होती। ये मशीन भाई बहुत ही अलग तरीके से बनाई जाती है। इसमें ना ही ब्लूटूथ होता है, ना ही वाईफाई होता है, ना ही कोई यूएसबी केबल लग सकती है, ना ही इसमें आप कोई बिजली का तार लगा सकते हो। इसमें जो केबल भी जाती है वो एक अलग तरीके की केबल होती है ताकि इसको हैक भी ना करा जा पाए। ये बेसिकली एक रजिस्टर टाइप होता है, तो जैसे ही आप कोई बटन दबाओगे वो वहां पे काउंट हो जाएगा। ये जो बैलेट वाली यूनिट होती है ये कनेक्टेड होती है कंट्रोल यूनिट से। ये ऑफिशियल्स के सामने पड़ा रहता है। जब ऑफिशियल्स जो है वो कंट्रोल यूनिट का बटन दबाते हैं तभी ही वो बैलेट वाला यूनिट है वो एक्टिवेट होता है। उसके अलावा कोई भी बटन दबा के म्यूजिक बजाने की कोशिश करे कुछ नहीं होता। और जिन लोगों को भी टेप रिकॉर्डर याद हो उसी की तरह इसके अंदर बटन होते हैं। तो अगर आप एक बटन दबाओगे दूसरा वाला वापस हो जाता है। एक बार में एक ही बटन दबाएगा, तो अगर आप दोनों को एक बार में दबाने की कोशिश करेंगे तो दबता ही नहीं है। तो अगर आप सोच रहे हो कि भाई म्यूजिक बजाया हूँ या फिर मैं दो वोट डालूँ या 4-5 एक ही बार को बार बार दबा दूँ, तो कुछ भी नहीं हो सकता। मैंने ट्राई नहीं करा है बट हमको टेक्नोलॉजी पता। <laughs> अभी कुछ साल पहले तक बैलेट यूनिट और एक कंट्रोल यूनिट होता था, बट एक्स्ट्रा सिक्योरिटी के लिए एक वीवीपैट डिवाइस अभी ऐड करी गई है। आपके बाजू में एक मशीन रहती है जिसमें आप जब भी वोट डालेंगे तो एक स्लिप की फॉर्म में आपको ये दिख जाता है 7 सेकंड तक, तो आपको 100% क्लैरिटी हो जाती है कि आपने भाई सही वोट डाला है कि नहीं। और इसका फुल फॉर्म है voter verifiable paper audit trail. तो भाई आप बोल रहे हो भाई ये सब काम कैसे चलता है, इसके अंदर कोई वाईफाई नहीं है, कोई ब्लूटूथ नहीं है, कोई इलेक्ट्रिसिटी आप अलग से नहीं लगा सकते हो, कहीं से भी कोई पेन ड्राइव नहीं घुसा सकते हो, कोई यूएसबी टाइप सी का पोर्ट नहीं है, कोई यूएसबी कुछ भी नहीं है। ये बस आपस में कनेक्ट होती है, अपना काम करती है, डन। इसमें वीवीपैट को चालू करने के लिए इसके अंदर दो ऑप्शन होते हैं। एक तो बटन होता है सॉकेट के जस्ट ऊपर जिसको एक पर रखने से वो स्टार्ट हो जाता है। सेकंड उसमें एक नॉब होता है जिसमें दो मोड होते हैं। एक ट्रांसपोर्टेशन वाला मोड होता है कि मतलब अगर आपको इधर से उधर लेके जाना है, एक होता है भाई चलाने का टाइम आ गया। कंट्रोल यूनिट में भी एक बटन दबानी पड़ती है जिससे उसकी रेड इंडिकेटर लाइट जल जाती है, इसका मतलब भाई चालू हो चुका है। एंड जब यहाँ पे रेड लाइट जलती है इसका मतलब बैलेट यूनिट के अंदर भाई ग्रीन लाइट जल गई है, वहां पे वोटिंग डालने के लिए हो चुका रेडी। एक और मैं सीक्रेट बताता हूँ, 50 नकली वोट डाले जाते हैं। ये बात आपको बता दी, जब भी मशीन होती है उसको सेटअप करा जाता है तो सबसे पहले 50 वोट टेस्टिंग के लिए डाले जाते हैं और ये वोट्स काउंट नहीं होते। जो वहां पे टीम होती है वो चेक करने के लिए कि मशीन सही से चल रही है कि नहीं चल रही है, वो सारे बटन्स को दबा के सारी चेकिंग करते हैं ताकि जब हम लोग जाएं वहां पे बटन दबाने तब सारी चीजें बढ़िया से काम करें। और उनको मौका मिलता सारे बटन अच्छे से दबाने का, ये मौका हमको शायद कभी ना मिल पाए। ये जितनी भी ईवीएम मशीन है ये सारी india के अंदर बनती है। इसके अंदर अगर आपने कुछ भी छेड़छाड़ करने की कोशिश करी मामला सेट हो जाएगा। <laughs> ये जो ईवीएम मशीन्स हैं ये india बना के बाहरी कंट्रीज को देता भी है, जैसे नेपाल, भूटान, नमीबिया, केन्या और पाकिस्तान। पाकिस्तान में अपनी टेक्नोलॉजी ज़्यादा हमारी टेक्नोलॉजी पे ट्रस्ट करता है।
ये एक्चुअली गवर्नमेंट की खुद की WEBSITE पे लिखा हुआ है। india का इलेक्शन वर्ल्ड का सबसे बड़ा इलेक्शन होता है और इसमें 1 बिलियन तक लोग हैं भाई जो वोट डालने जा रहे हैं। एंड ये मतलब एक दिन में नहीं हो सकता, ये पूरा एक मंथ का प्रोसेस होता है वोट करना। एंड छुट्टी करी जाती है ताकि लोग वोट डालने जा पाए। कुछ लोग उसको छुट्टी बनाने, हॉलीडे बनाने निकल जाते हैं, बट ऐसा मत करना प्लीज, वोट डालना वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आप लोग पूछ रहे थे ईवीएम भाई बिजली चली गई तो क्या होगा? कुछ कोई दिक्कत वाली बात नहीं भाई, वो बैटरी पे चलती। <laughs> ये बहुत एक सिंपल 7.5 what की AA जो बैटरीज होती है उनको मिला के एक पैक बना दिया जाता है, उसको अटैच कर दिया जाता है इसके अंदर। आप सोच रहे हो यार ऐसा क्यों करा जाता है भाई, इलेक्ट्रिसिटी से भी तो इस्तेमाल करा जा सकता है। ऐसा इसलिए करा जाता है कि काफ़ी सारे एरियाज हैं india के अंदर जहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी नहीं पहुँच पाई, वहाँ पे भी वोटिंग बड़े आराम से करी जा सकती है। पहले जो ईवीएम मशीन थी उसमें 3840 वोट डाले जा सकते थे, बट अब ना ईवीएम मशीन चेंज हो गई, अब इसके अंदर कम कर दी। अब एक ईवीएम मशीन के अंदर बस 2000 वोट ही डाले जाते हैं। एक ईवीएम मशीन में 16 नाम लिखे जाते थे, बट अब चीजें चेंज हुई, अब 24 तक हो गया। पहले ऐसा होता था अगर ज्यादा नाम है, ज्यादा कैंडिडेट, तो एक अलग से और मशीन लगाई जाती, बट अब वो जरूरत नहीं पड़ती। अब भाई 24 तक वाली आ गई है, तो 24 तक में एक मशीन आ जाती है, नहीं तो फिर एक एक्स्ट्रा और लग जाती है। क्या आपको पता है भाई कुछ कंट्रीज के अंदर जैसे स्वीडन और फ्रांस, वहां पे ऑटोमेटिकली आपको वोटिंग लिस्ट के अंदर डाल दिया जाता है। और ऑस्ट्रेलिया के अंदर अगर आप वोट नहीं देते हो तो आपको 1000 रुपए का फाइन देना पड़ता है। इस बार इलेक्शन में 1.35 लाख करोड़ रुपए यूज हो रहे हैं। लास्ट 2019 में जो इलेक्शन हुआ था उसमें 60,000 करोड़ रुपए खर्च हुए थे। india में काफी सारी नई टेक्नोलॉजीज आई हैं, जैसे यूपीआई है आपका पेमेंट्स के लिए, फिर उसके बाद एक डीजी यात्रा भी आता है जिसमें ऑटोमेटिकली आइडेंटिफाई हो जाता है। बट वोटिंग के लिए सबसे ज्यादा तगड़ी चीज यूज करी जाती है, biometric based voter ID cards का इस्तेमाल करा जाता है ताकि फ्रॉड्स को पकड़ा जा सके। इसमें आप अपना आधार कार्ड भी लिंक करा सकते हो, मतलब जिसका मन करे वो करा सकता है, कंपलसरी नहीं है, क्योंकि आधार में आपकी पूरी डिटेल्स होती है। जो आपका रेटिना है, जो आपकी बायोमेट्रिक्स मतलब वो जो थंब प्रिंट होता है ना, ये सारी चीजें आप ऐड करा सकते हो। जितने भी वोटर्स होते हैं उनके रजिस्ट्रेशन वाला डेटाबेस मेंटेन करा जाता है ताकि इलेक्टोरल रोल्स और जो वोटिंग वाला प्रोसेस है वो आराम से हो पाए। जो आपके टीका लगता है ना वोट करने टाइम, क्या आपको पता है उसके अंदर चांदी होती है। ये जो इंक होती है ये सिल्वर नाइट्रेट से बनाई जाती है, मतलब चांदी का एक कंपाउंड होता है, और ये फोटोग्राफी की फिल्म जो बनती है उसमें काफी ज्यादा यूज होता है। ये बहुत ही ज्यादा तगड़ी इंक होती है। इसके काफी सारी चीजें होती है, जैसे अगर ये आपके हाथ पे लगी, चाहे आप साबुन लगाओ चाहे शैम्पू लगाओ, कुछ भी लगाओ, ये इंक नहीं निकलने वाली। नेल पॉलिश का जो रिमूवर होता है उससे भी आप इसको रगड़ के रिमूव करने की कोशिश करो वो भी नहीं हो पाता है। उसमें थोड़ा सा अल्कोहल भी होता है जिससे बहुत ही तेजी से सूख जाता है। जैसे ही लगता है अगर आप कोशिश करोगे मैं लगते ही मैं पोंछ लूं तो नहीं हो पाता, तब भी वो निशान रह जाएगा, आपके कपड़ों पे भी रह जाएगा। <laughs> इस इंक की कॉस्ट 49 रुपीज पर बॉटल पे आती है और 2019 में 26 लाख ऐसी बोतलें ऑर्डर करी गई थी और इनका टोटल कॉस्ट आ गया था 33 करोड़ रुपीज। एक बॉटल में 350 वोटर्स की इंक छप सकती है। आपको पता है गम्बिया करके एक कंट्री है, उसमें ना वोट मार्बल डाल के डाले जाते हैं, ऐसे ड्रम्स रखे जाते हैं अलग अलग, उसमें जैसे ही आप भाई वो डालोगे एक घंटी बजती है, एंड अगर वो घंटी दो बार बज गई इसका मतलब भाई वोटिंग में कोई दिक्कत आ गई। आपने ये भी सोचा होगा यार एक बार बटन तो दबा दिया, एक बार बटन दबा के भाई 2-3 बार और बटन अगर मैं दबा दूं तो क्या होगा, तो कुछ नहीं होता। जैसे ही आप बटन दबाते हो मशीन ब्लॉक हो जाती है, उसके बाद वो मशीन काम नहीं करेगी, चाहे जितनी बार भी आप बटन दबा दो वो वोट काउंट नहीं होगा। आप बोलोगे जब इसको यार गाड़ी में लेके जाया जाता है तब यार कोई ऐसे बटन दबा दे बार बार खटखट खट, ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि ये मशीन तीनों अलग अलग इसीलिए बनाई जाती है। जैसे ही वोटिंग खत्म होती है वैसे ही पीछे से वायर डिस्कनेक्ट करी जाती है, क्लोज बटन दबाया जाता है, तो उसके बाद कोई भी वोट्स एक्सेप्ट नहीं करती है मशीन, पीछे से वायर निकाली जाती है जिसके बिना कोई भी बटन दबाया नहीं जा सकता है, एंड खाली वो जो मशीन्स है उनको लेके जाया जाता है, एक अलग से केस में उनको रखा जाता है, एंड उसके बाद उस पूरे केस को सील कर दिया जाता है ताकि कोई छू भी ना पाए उनको। उसके बाद एक डेटा शीट क्रिएट करी जाती है जिसमें अलग अलग चीजें होती है कि कितने किसको वोट है, एंड वो ऑफिशियल्स के साथ शेयर करी जाती है, और ये भी काउंट कर लिया जाता है कि एक्चुअल कितने वोट हुए हैं उस एरिया में, तो उससे आइडिया भी लग जाता है कि कोई एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा वोट हो तो सब काउंट हो जाएंगे। जो काउंटिंग हॉल होता है उसका भी काफी अलग सा एक लेआउट होता है भाई, चारों तरफ भाई हड़बड़ी मची होती है। एंड कंट्रोल यूनिट के अंदर भी एक बटन होता है जिसको रिजल्ट बटन बोलते हैं। इससे हर कैंडिडेट को उस मशीन के जितने भी वोट मिलते हैं वो सीधा नंबर दिखाई देता है बस 2 से 3 मिनट के अंदर। जो ये ईवीएम मशीन में होता है सेम चीज वीवीपैट में भी अलग से जाके होती है, ताकि दोनों मशीन्स में जो वोट्स हैं वो अलग अलग काउंट करे जाए और दोनों में अलग से टैली करा जाए। इसके अंदर स्लिप्स होती है और इन सबको काउंट करने में 1 से 2 घंटे का टाइम लग जाता है। तो भाई कहीं पे भी दिक्कत अगर आती है तो पकड़ी जाए। जो आरओ होता है रिटर्निंग ऑफिसर, उनके सुपरविजन के अंदर भाई सारे वोट्स की काउंटिंग करी जाती है। अब आप सोचो कि भाई यार मैं ना स्क्रू ड्राइवर ले जाता हूँ साथ में, ईवीएम मशीन को देख तो रहा होता नहीं है, कैमरे भी नहीं लगे होते, खोल दूं मैं स्क्रू से और वहां पे 2-3 पर्ची अपनी चिपका दूं। देखो आप ये ट्राई कर सकते हो बस एक बार, उसके बाद आप जेल पहुंच जाओगे <laughs> क्योंकि आपको एक बहुत लिमिटेड टाइम मिलता है ये पूरा वोट का प्रोसेस करने के लिए। और उसको खोलने के लिए जो स्क्रूज भी होते हैं वो अलग टाइप के स्क्रूज होते हैं, और इसको अगर आपने खोलने की कोशिश करी 100% आप पकड़े जाओगे, उसके बाद आपको असली मजा आएगा। एक दो चीजें और, वोट देते टाइम व्लॉगिंग आप नहीं कर सकते <laughs> रिकॉर्डिंग करना, फोटो खींचना सख्त मना होता है। अगर आप डबल वोट डालने की कोशिश भी करते हो वो इलीगल एंड आपको उसके लिए जेल भी हो सकती है। एंड अगर आपने कोशिश भी करी तो आपके दोनों वोट्स नलिफाई हो जाते हैं। न्यूज चैनल्स पे आता रहता ना कि यहाँ पे इतने वोटिंग हो गई, इसको इतने वोट मिल गए, उसको इतने वोट मिल गए। बेसिकली होता क्या है कि कोई ऐसा सिस्टम नहीं है इसका। जो आरओ होता है रिटर्निंग ऑफिसर, वो एक्चुअली बाकी न्यूज चैनल्स को और प्रेस रिपोर्टर्स को अपने बताते रहते हैं कि भाई इतनी काउंटिंग हो गई, ये रिजल्ट आ गया। इससे ना लाइव काउंटिंग चलती रहती है एंड आइडिया लग जाता है भाई कौन जीत रहा कौन हार रहा है। बट कहीं पे काउंटिंग पहले होती है, कहीं पे बाद में होती है, कहीं आरओ देर से बताता, कहीं पहले बताता, तो ये मतलब पूरा हिला डुला मामला रहता है। एक चीज मेरे को बहुत अच्छी लगती है कि जब भी इलेक्शन आते हैं हम सब बहुत ही ज्यादा इन्वॉल्व हो जाते हैं एंड हम सबका एक अटैचमेंट होता है कि भाई ये वाली पार्टी जीते या ये वाली पार्टी जीते या फिर ऐसा हो फिर ऐसा हो। एंड ये चीज मुझे पर्सनली बहुत ज्यादा पसंद आती है कि हम सब इस चीज के अंदर बहुत ज्यादा इन्वॉल्व है एंड हम सब देखते हैं कि भाई मैनिफेस्टो में क्या क्या चीजें प्रॉमिस करी जा रही हैं, क्या क्या बदलाव करे जाएंगे, क्या क्या सोच रही है पार्टी भाई। और ये जो जीतने के लिए फाइट्स हैं बहुत ज्यादा जरूरी है। हम सबका बहुत बड़ा रोल होता है इस पूरे इलेक्शन के अंदर एंड एक एक वोट की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है। तो मैं आप सब लोगों से गुजारिश करूंगा कि भाई आप सब वोट देने जाइए, अपने देश को आप अपने एक वोट से बदल सकते हैं। मैं पर्सनली जो लोग डेवलपमेंट के ऊपर, जो लोग ग्रोथ के ऊपर, पॉजिटिव चीज़ों के ऊपर वोट्स मांगते हैं, उनको मैं वोट देना प्रेफर करता हूँ। आप बताना भाई आपका क्या क्राइटेरिया रहता है वोटिंग का। बट I hope आप सब जाके वोट करें और हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो।